सो हेलो दोस्तों सुवागत है आप सोगी का मैट्रिक्स के तीसरे वीडियो में दोस्तों जैसा कि हमने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि जो अगला वीडियो आएगा वो दो मैट्रिक्स के गुड़ा वाला होगा तो सबसे पहला जो condition है वो ये है कि अगर दो वर्ग आप वीव है तो इनका गुड़ा आसानी से हो जाएगा उसके बाद में अगर कोई एक आप वीव ए है और दूसरा आप वीव भी है अब इसका हमें यह गुड़ा करना हो तो गुड़ा तब हो पाएगा जब पहले आप वीव का अस्तम की संख्या और दूसरे आप वीव का जो पंक्त है उसकी संख्या सेम होगी तब हम इस प्रकार दो मैट्रिक का बुड़ा कर पाएंगे अब यह दोनों कणिशन पहले जानी वर चाप वियो में पानौ कर जाएंगे और दूसरा आप वीव इस प्रकार का होगा इस प्रकार से हमने दो आप विव ले गी है अब दोस्तों हमें इन ए और बी का जब बुड़ा करना होगा है अब कैसे इनका आपस में गुड़ा होगा इस पर हम बात करते हैं अब एबी का जब गुड़ा किया जाया तो हम इस प्रकार चलिए एक इनटू भी लिखने के बाद में उस तरह हम दोनों मेट्रिक्स को लिखेंके उसके में गुड़ा कर्श से गुड़ा होगा दोस्तों सिम्पल है पंग ती गुड़े अस्तम होता है यानि कि पहला मैंट्र के फिर उसी एलिमेंट का जो पहले मेटरिक्स का पहले पंक्तव पंक्ति से director के दूसरे अस्तमले धीमेंट से गुड़ा करकर तीसरे अस्तान पर पहले मैटरिक्स के दूसरे पंक्त के element का गुड़ा, दूसरे matrix के दूसरे अस्तम से गुड़ा करकर हम चाहुत्वे अस्थान पर लिखते हैं इस प्रकार से हमारा matrix का answer आगा मिल जाएगा तो दोस्तों हम यहाँ पर करते हैं जैसे कि यहाँ पर हमने ले लिया है A, B, C, D और हमें E, F, G, S पुछी प्रकार से इन दुरों का गुड़ा करना तो simply से हमें गुड़ा करना है पहले matrix का पहला पंक्त लेते हैं जानी कि A, B A, B का गुड़ा हम दूसरे matrix के पहले अस्तम से करेंगे यानी कि E, G से करेंगे तो कैसे किया दाएगा A का गुड़ा E से होगा तो हो जाएगा A, E फिर पलस का चिल लगाएगे फिर B का गुड़ा G से करते हैं तो B, G हो जाएगा तो क्या होगा A, E, P, L, B, G जो हमें matrix प्राफ्त होने वाली उसमें हमारा जो पहला element होगा A, E, P, L, B, G इस प्राफ्त होगा पहला element हमें मिल गया अब दूसरे element कैसे मिलेगा दोस्तों पहले matrix के पहले पंक्ती के element का गुड़ा हम दूसरे matrix के दूसरे अस्तम के element से करते हैं यानि की F, H से करते हैं तो यहाँ पर हम A का गुड़ा F से करेंगे तो A, F हो जाएगा और B का गुड़ा H से करेंगे तो B, H हो जाएगा तो A, F, P, L, B, H इस प्रकार से हमें दूसरा element मिल जाएगा तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि हमें तीसरा element कैसे मिले तो दोस्तों तीसरे element को पाने के लिए simply से पहले matrix के दूसरे पंक्त के element का गुड़ा दूसरे matrix के पहले अस्तम के element से कर देगे यानि कि C, D का गुड़ा E, G से कर देगे तो C का गुड़ा E से होगा तो C, E हो जाएगा फिर पलस का चिन लगाएगे फिर D का गुड़ा G से हो जाएगा तो DG हो जाएगा तो मतलब CE plus DG हमें मिल जाएगा तो इस प्रकार से में तीसरा element मिल गया आप हम चौथे element पर बात करेंगे तो दोस्तों हमें चौथा element किस प्रकार से मिलीगा जब हम पहले matrix के दूसरे पंक्ती के element का गुड़ा दूसरे matrix के दूसरे अस्तम के element करेंगे तो हमें जो चौथा element है वो मिल जाएगा तो simply से हमें क्या करना है CD का गुड़ा FH से कर देना यानि कि C का गुड़ा F से करेंगे तो C F हो जाएगा और D का गुड़ा H से करेंगे तो DH हो जाएगा यानि कि CF पलस DH हमें यह 14 एलिमेंट मिल जाएगा तो इस प्रकार से हम दो मैट्रिक्स का गुड़ा कर पाएंगे अब सिंपिली से हमने यह कुछ मलब ABCD लेकर हमने आपर बता दिया अब दोस्तों इसको अंक में जब आप करेंगे तो वहां पर आसानी से कर पाएंगे तो दोस्तों वीडियो लॉंग हो रही है इसलिए जो हमनारा जो दूसरा कंडिसन था यानि कि जो दो मैंटरिक्स के पहला मैंटरिक्स यह और B svrdw जो जब अस्तम्भ पाएंगे तो रहे हैं अगले वीडियो में उसको लेकर आएंगे तो उसको जरूर देखिएगा और दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताईएगा और दोस्तों यदि अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करकर जाएगे गर दोस्तों यदि आप हमारे इनिस्टेग्राम एकाउंट चे जुनना चाहते हैं